हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यॉर क्लास, मैं सुसांत कुमार और अपने आज के इस वीडियो में हम विभिन्न खेलों के खेल परिसर मिन्स वेरियस टैप्स के स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स के बारे में डिसकस करने वाले हैं तो चलिए हम फटा-फट से अपने वीडियो की और आगे बढ़ते हैं तो फ्रेंड्स, स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स के आज के इस लिष्ट में हमने 15 खेल परिसरों को रखा हैं जिसमें अगर हम बात करें पहले नंबर की, तो उसमें हमने डायमंड को रखा हैं और अगर हम इसमें खेले जाने वाले खेल की बात करें, तो वहां खेल बेसबॉल हैं आगे इस लिष्ट में हमने कोश को रखा हैं, जिसमें खेले जाने वाले खेल की अगर बात की जाएं, तो वहां गोल्फ हैं आगे हम मैट को देखते हैं जिसमें खेले जाने वाले खेल जुडो कराटे एवं टेक वंडो हैं लिस्ट के फिफ्थ नंबर पर वेलो ड्रम है जो की साइकलिंग से संबंधित है नेक्ष्ट अगर हम ट्रैक की बात करें तो वह एथलेटिक से संबंधित है नाँ अगर हम रैंज की बात करें तो वह सुटिंग और आर्चूरी से रिलेटेड है नाँ हम कोट की बात करते हैं जिससे रिलेटेड स्पोर्ट हैं टैनिस, बैडमिंटन, नेट बॉल, खोखो, स्क्वैस, कबडडी, हैंड बॉल एड वाली बॉल अगर हम रिंग की बात करें तो वह स्केटिंग और बॉक्सिंग से रिलेटेड खेल का परिसर है नेक्स्ट अगर पूल की बात करें तो उसमें हम स्विमिंग करते हैं नेक्स्ट नंबर पर हमारा एले है जोकी बॉलिंग गेम से रिलेटेड है अगर अरेना की बात की जाए तो उसमें हम होर्स रैडिंग मिन्स घुरसावारी करते हैं अगर हम फिल्ड पर खेले जाने वाले स्पोर्ट्स की बात करें तो उसमें पोलो, फुटबॉल एंड होकी सामिल हैं अगर हम क्रिकेट और रगबी की बात करें तो वह पीच पर खेले जाते हैं अगर आज के हमारे 15 खेल परिसरों की सुची में अगर आखरी में हम रिंक की बात करें तो उस पर खेले जाने वाले स्पोर्ट्स में कर्लिंग और आइस होकी सामिल हैं तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने 15 खेल परिसरों एवं उनसे समबंदित खेलों के बारे में डिसकस किया है, मैं कोशिस करूंगा कि जल्द ही इस वीडियो का पाट्टू लेकर आऊ, फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, कीपी स्माइलिंग,